Hello traders and welcome to the studio members. आज एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। मे भी हो सकता है ये वीडियो 15-20 मिनट, क्योंकि हम शुरुआत कर रहे हैं और अभी ये टॉपिक कितनी देर जाएगा पता नहीं। कोशिश हम यही करेंगे कि बहुत अच्छी तरह से आपको इस टॉपिक के ऊपर हम जितना हो सके उतनी इन्फॉर्मेशन आज के वीडियो में हम प्रोवाइड करें, बिकॉज ट्रेड में ये आपकी बहुत हेल्प करेगा और ट्रेड में ये काफ़ी ज़रूरी भी होता है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हुए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बिकॉज price action से रिलेटेड बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें, वॉल्यूम सेक्शन से रिलेटेड बहुत अच्छे अच्छे टॉपिक्स आपको यहाँ पर मिलते रहेंगे। सो थैंक्स एंड शुरू कर। एक टेक्निकल टर्म होता है candles psychology. कैंडल्स के बिहेवियर को कैसे हम लोग अच्छे से समझ सकते हैं। जब एक कैंडल फॉर्म हो रही होती है और जब एक कैंडल फॉर्म हो चुकी होती है, इन दोनों ही कंडीशंस में दोनों ही कैंडल्स को पढ़ना हमें आना चाहिए, उसके बिहेवियर को समझना आना चाहिए, उन कैंडल्स की psychology को समझना आना चाहिए। अभी अगर कैंडल फॉर्म हो चुकी है तो ऐसी कौन सी सिचुएशन होगी जिसमें कि फॉर्म हो चुकी कैंडल्स को हम लोगों को पढ़ना होता है। लाइक जब हम लोग डे टाइम फ्रेम पर आते हैं, डेली टाइम फ्रेम पर, अब चूंकि आज से पहले के जो बिहेवियर्स हैं उन्हें अगर हमें समझना है, मान लीजिए डेली टाइम फ्रेम का चार्ट है, अब आगे तो कैंडल्स फॉर्म होंगी लेकिन इससे पहले ये फॉर्म हो चुकी हैं, तो हमें इनको आपस में कोरिलेट करना होगा। कौन सी कैंडल हमारी मास्टर कैंडल है, किस कैंडल पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट सबसे ज़्यादा हो रहे हैं, क्या जिस कैंडल ने वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए हैं आगे चल कर के कौन सी ऐसी कैंडल जिसने वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट दोबारा से किए हैं, जब तक उस कैंडल की वॉल्यूम के ब्रेकआउट नहीं हुए तब तक प्राइस के अंदर मूव कैसे रहे हैं, ये सारी चीज़ें हम लोग पढ़ते समझते हैं कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले। Moral of the story, candles की psychology और उनके बिहेवियर को पढ़ना समझना, उन्हें रीड करना आना ही चाहिए, ये कंपलसरी है। कहीं पर भी अगर आपको ये समझाया जाता है कि कैंडल्स की psychology देखो ऐसी होती है वैसी होती है, तो सिंपली होता है क्या, ज़्यादातर लोग देखो समझाते किस तरह से हैं कि ये है पिन बार अपनी, पिन बार के अकॉर्डिंग क्या हुआ है कि ऊपर से प्रेशर आया, प्राइस ने क्लोजिंग यहाँ पर की, ओपनिंग यहाँ पर की और यहाँ तक इसने एक मूव दिखाया था। हालांकि अप साइड से इसको सेलर्स मिले, इन सेलर्स ने क्या किया कि प्राइस को डाउन साइड की तरफ ढकेल दिया, प्राइस नीचे की तरफ आया, मतलब कि यहाँ से इसको सेलिंग प्रेशर दिखाई पड़ा और प्राइस फिर हमारा नीचे की तरफ आ गया। ये बहुत छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जब आपको किसी भी टॉपिक की सिर्फ ऊपरी सतह बताई जाती है, या क्या हम उसे और डीप डाइव नहीं कर सकते और अच्छे से हम नहीं समझ सकते। क्या कैंडल्स की psychology का मतलब सिर्फ इतना ही है कि देखिए ये है F V G, fair value gap, ये पिन बार बन गया है, यहाँ पर आपकी मदर कैंडल्स बन गई हैं, वॉल्यूम्स वगैरह को किसी को इंक्लूड करना नहीं है, सिर्फ बस कैंडल्स। ये देखिए ये डोजी बन गई, अब ये जिधर भी ब्रेकआउट होगा उधर ही मार्केट चली जाएगी। ये psychology का पार्ट नहीं है, ये तो इनका बस एक कॉमन सा बिहेवियर है और ये कोई भी पता लगा सकता है। अगर कोई पंद्रह सोलह साल का बच्चा भी पढ़ रहा होगा मार्केट में, एक और दो साल की अगर उसके पास प्रैक्टिस होगी तो ये सारी चीज़ें उसको मालूम होगी।
तो आपने अपने आठ नौ साल के जो प्रैक्टिस रही है या जिस तरह से आपने ट्रेड्स किए, प्रॉफिट और लॉस अलग बात है, तो उस एक्सपीरियंस से आपने क्या समझा? आपने भी उतना ही समझा जितना उस बच्चे ने समझा था। क्या फ़र्क रहा आपके और वो बच्चे में? तो कोशिश करो जब भी कैंडल्स की psychology और उसके बिहेवियर को पढ़ो तो काफ़ी अच्छे से पढ़ो, काफ़ी अच्छे से इन द सेंस कि जब आप ट्रेड एग्जीक्यूट करो या किसी ट्रेड के अंदर जब आप बने हुए हो तो कॉन्फिडेंस के साथ बैठे रह पाओ। कुछ इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स हैं, हम उन इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स के ऊपर डिस्कशन करेंगे। बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो पब्लिकली हम शेयर नहीं कर सकते, उसके लिए तो प्रॉपर समय चाहिए, प्रैक्टिस के लिए पूरा पूरा हफ्ता चाहिए। नेक्स्ट वीक आओगे तो उसका सेकंड चैप्टर फिर हम क्लियर करते हैं, फिर नेक्स्ट वीक पूरी उसकी प्रैक्टिस चलेगी, फिर थर्ड वीक फिर नया चैप्टर मिलेगा। इस तरह से वहाँ पर काफ़ी समय रहता है। सो यहाँ पर कम समय में जितना हो सकता है ज़्यादा से ज़्यादा हम समझाने की कोशिश करेंगे आपको। देखो, जब बात आती है कैंडल्स के बिहेवियर को पढ़ने की, तो ज़रूरी नहीं है कि हर एक तरह के कैंडल्स को हमें पढ़ना आना चाहिए। शुरुआती लेवल्स पर धीरे धीरे करके तो कैंडल्स की रीडिंग स्किल डेवलप होती चली जाएंगी। आपके सामने जो भी कैंडल आएगी कुछ ना कुछ आप उसके अंदर प्रेडिक्शंस अपनी लगा लोगे। आप कहिए कि शुरू में ही सारी कैंडल्स की प्रेडिक्शंस आपको हों या समझ पाओ या उन्हें पढ़ पाओ, नहीं, ये पॉसिबल नहीं है। तो शुरू में आपको एक, दो या तीन कैंडल्स आप यहाँ से अपनी शुरुआत करो। मान लीजिए कि जब हमें कैंडल्स को पढ़ना है तो सबसे ज़रूरी बात होती है कि आप किस जगह से कैंडल्स को पढ़ना शुरू कर रहे हो। वो कोई स्विंग हाई हो सकता है, किसी क्वार्टर की कैंडल के स्टार्टिंग की एक कैंडल हो सकती है, हाफ ईयरली की कोई कैंडल हो सकती है, प्रीवियस वीक का हाई रह सकता है, प्रीवियस मंथ का हाई रह सकता है। सबसे सही जो रहता है कि आपने किसी स्विंग से अपनी कैंडल्स को पढ़ना शुरू किया। अभी हमने एक शब्द का यूज़ किया था, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स या फिर इंपॉर्टेंट प्लेसेस जहां पर आप रीडिंग्स अपनी शुरू करोगे, जिन्हें हम लोग कहते हैं पॉइंट ऑफ एक्शंस। ये हमारे कुछ पॉइंट ऑफ एक्शंस होते हैं। इन पॉइंट ऑफ एक्शंस को पहचानते कैसे हैं कि प्राइस आपका उसी जगह से अगेन एंड अगेन फॉल करता है सेम पॉइंट से, या तो फिर अगर सपोर्ट लेता तो सेम पॉइंट से ये अप साइड की तरफ बार बार सपोर्ट लेता रहेगा। यहाँ पर जो हमने ड्रॉ किया एज अ रेजिस्टेंस ड्रॉ किया है कि प्राइस उस रेजिस्टेंस से नीचे की तरफ आपका अगेन एंड अगेन ड्रॉप हो, जिससे कि हमें ये समझ में आता है कि प्राइस में इस, इस वाले जोन से एक सेलिंग प्रेशर मिलता है एंड कैंडल्स यहाँ से हमारी डाउन साइड की तरफ गिर जाती है। नेकेड नहीं करना है कि कहीं पर भी आपको कोई कैंडल देखी आपने उसको रीड करके आगे की एनालिसिस कर ली, नहीं। सबसे ज़रूरी होता है point of actions. Point of actions निकालने के कई सारे मेथड्स होते हैं, है ना। तो अभी उन फिलहाल मेथड्स के ऊपर हम नहीं जा रहे हैं, सिर्फ हम कैंडल्स की रीडिंग पर फोकस्ड रहेंगे आज के दिन।
हमने अपना एक पॉइंट ऑफ एक्शन निकाला। अब हमें ये देखना होगा कि किसी भी कैंडल को अगर हमें पढ़ना है ना, तो फिर आप इस प्लेस से पढ़ो। याद रखना, फिर से हम कह रहे हैं, कहीं से भी पढ़ना शुरू मत कर देना। आप जहां से भी रीडिंग्स करना चाहते हो पहले वो जगह डिफाइन करो कि आप किस प्लेस पे मास्टर करते हो रीडिंग्स। यही चीज़ मान लीजिए पिन बार आपका आपके पॉइंट ऑफ एक्शन पर बना, ये जो पिन बार अप साइड की तरफ बनी है ये आपके पॉइंट ऑफ एक्शन पर है। अब यही पिन बार अगर आपकी इस जगह पर बने तब भी क्या ये सेम तरह से काम करेगी? दिन में 20 जगह पर पिन बार बनती है, क्या हर जगह सेम एक्शन रिएक्शन आपको दिखाई पड़ता है? या 20 जगह मदर कैंडल फॉर्म होती है, 20 जगह रेक्स लाइन फॉर्मेट्स फॉर्म होती हैं, 20 जगह सिंगल कैंडल फॉर्मेशंस फॉर्म होते हैं, डबल बुलिश है, डबल बेरिश है, बुलिश टॉप है, बेरिश टॉप है। इन सभी फॉर्मेशंस के रीड करने का एक सही पॉइंट होता है, हम वहीं पर इन्हें रीड कर सकते हैं। और वो पॉइंट कौन सा होता है? हमारा एक ऐसा एरिया जहां पर price again and again touch होकर के या तो डाउन साइड की तरफ गिर जाए और नहीं तो फिर वो एक सपोर्ट पॉइंट हो कि प्राइस जब हम ये देख लें कि नहीं ये इस एक जगह से सपोर्ट लेकर के अप साइड की तरफ जा रहा है, तब हम ये रीड करते हैं कि प्राइस में रीडिंग्स हमें यहाँ से शुरू करनी है। समझ में आया? अभी तक देखिए हमने सिर्फ एक चीज़ आपको क्लियर की है कि कोई भी कैंडल आपको अगर रीड करनी है तो उसके लिए एक सही जगह होनी चाहिए, आप कहीं से भी रीडिंग्स शुरू नहीं कर सकते, याद रखना इस बात को। अब आगे बढ़ते हैं। थ्री टाइप ऑफ फॉर्मेशन अभी हम आपको बताने वाले हैं। तीन तरह की फॉर्मेशंस हैं। हम इन्हें थ्री टाइप ऑफ कैंडल्स भी लिख सकते थे, लेकिन वो तरीका गलत होता है। हम किसी भी कैंडल का नेकेड यूज नहीं कर सकते। सबसे पहला फॉर्मेशन है अपना, जैसे कि ये पिन बार। अब इस पिन बार को आपने देखा होगा अक्सर लोग बिल्कुल नेकेड यूज करते हैं। कहीं पर भी पिन बार बनी, हाँ ये देखिए अप साइड से डाउन साइड की तरफ एक रिजेक्शन के साथ में पिन बार बनी, आप सेल कर दो। आप 20 बार ट्रैप होगे, स्टॉप लॉसेस आपकी कितनी बार जाएंगे आपको खुद समझ नहीं आएगा। कर तो आप सब कुछ सही रहे हो, लेकिन फिर भी ये स्टॉप लॉसेस क्यों जा रहे हैं? आधी अधूरी चीज़ें हैं। देखो पिन बार आपको पढ़ना बताया, लेकिन इस पिन बार का यूज़ करना किस जगह पर है? हर जगह हमें जहाँ पर भी पिन बार दिख जाएगा हम पढ़ना शुरू कर देंगे बेवकूफ़ों की तरह। अभी हमने आपसे क्या कहा कि हम लिखने को यहाँ पर कैंडल्स भी लिख सकते थे, हमने फॉर्मेशंस लिखा। फॉर्मेशंस एंड कैंडल्स, इन दोनों में फ़र्क क्या है, क्या डिफरेंस है? हम किसी भी कैंडल का नेकेड सिंगल कैंडल का यूज़ नहीं करते। एक कैंडल के साथ में एक कैंडल आपकी इंक्लूड होती ही है, और जब दो कैंडल्स आपस में मिल जाती है तो वो एक तरह का फॉर्मेट बना देती हैं, फॉर्मेशंस बनाती हैं। इसी तरह से पिन बार है। पिन बार को रीड करने से पहले हमें देखना होता है कि उसके पहले की कैंडल का बिहेवियर किस अच्छी सी कैंडल्स बनती है, एक अच्छी सी कैंडल बनती है, एक अच्छी सी कैंडल बनती है। अब एक पिन बार हमने ली, अब इसके बाद में देखो पिन बार बने। इस पिन बार के रेगुलेशंस क्या होते हैं कि ओपनिंग एंड क्लोजिंग यहाँ पर लिख देते हैं। First candle should be normal, first candle आपकी नॉर्मल कैंडल बनेगी। सेकंड कैंडल से गेम शुरू होता है। Second candle should be less than previous candles high.
Second candle close less than previous candle high and greater than previous candle low. ये एक तरह का फॉर्मूला है, अगर आप इसका स्कैनर भी बनाना चाहते हो तो चार्टिंग पर आराम से बना लोगे। इस तरह से हमने यहाँ पर लिखा हुआ है, फिलहाल तो ज़रूरत नहीं पड़ती ये सब बनाने की। ये जो चीज़ हमने लिखी है इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से रेडी होगा कि एक नॉर्मल कैंडल, इसके बाद में बनती है आपकी पिन बार। कंडीशन ये है कि ये जो पिन बार का ओपन और क्लोज है ये प्रीवियस कैंडल की रेंज के अंदर होना चाहिए, इसके बाहर नहीं, चाहे ओपन हो चाहे क्लोज हो। फर्स्ट कैंडल हमारी रहती है ग्रीन, देखिए यहाँ पर हमने लिखा नहीं। सेकंड वाली कैंडल की जो पिन बार है ये जितनी बड़ी होती है उतना ही ज़्यादा इफेक्ट उस फॉर्मेशन का पर्टिकुलर चार्ट पर गिरता है। ये एक कैंडल बन गई, इसके बाद में देखिए ये ग्रीन कैंडल है। अब वापस से प्राइस क्या करता है कि इस जगह पर इसने अपनी ओपनिंग और क्लोजिंग दिखाई, प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ तो गया लेकिन वापस से रिजेक्ट होकर के प्रीवियस कैंडल की रेंज के अंदर आ गया और यहाँ तक बन गई इसकी पिन बार। अब पता है यहाँ पर होता क्या है, इस पिन बार का लो भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है और सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है वो प्रीवियस कैंडल का लो पॉइंट। समझ में आया? इस तरह से इस पिन बार का यूज़ किया। इसके पीछे की साइकोलॉजी क्या है ये देखो कि एक कैंडल जो कि आराम से बायर्स अप साइड की तरफ इनको लेकर के जा रहे थे, अभी एक और कैंडल बनी, क्योंकि ये बायर्स हैं, बायर्स में ही और क्वांटिटीज ऐड हुई, इन्होंने अप साइड की तरफ का प्राइस के मूव को पूरी तरह से कैप्चर किया। अच्छी तरह से ये अप साइड की तरफ जा रहे थे, अच्छा खासा प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जा रहा था, लेकिन कहाँ से इसके अंदर एक बाइंग प्रेशर है, वापस से प्राइस नीचे की तरफ आया और प्रीवियस कैंडल की रेंज के अंदर क्लोज हो गया। समझ गया ना? यानी कि यहाँ पर तो पूरी तरह से सेलर्स का प्रेशर बन गया। अगली बार अगर बायर्स को अप साइड की तरफ जाना है तो क्या करना होगा, जितनी आसानी से इन्होंने पिछली बार इस कैंडल का हाई ब्रेक किया था, अब इस पिन बार के बन जाने के बाद में प्रीवियस कैंडल के अंदर यानी बायर्स के अंदर ये प्रेशर क्रिएट होता है कि अब इतनी आसानी से ये हाई ब्रेक नहीं होगा, वहां पर ज़्यादा क्वांटिटीज और ज़्यादा वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट चाहिए ही चाहिए, वरना प्राइस आप देख लेना अक्सर इस कैंडल की रेंज के अंदर ही घूमता रहेगा काफ़ी देर तक, तीन कैंडल, चार कैंडल, पाँच कैंडल तक इस कैंडल की रेंज के अंदर ही घूमता रहेगा। आप कोई भी चार्ट ओपन कर लो और उस चार्ट पर जाकर के आप इन दोनों फॉर्मेशंस को देखो और फिर बताओ, कमेंट करके ये चीज़ बताओ कि क्या ये वाकई में काम करती भी है या हम कुछ भी बोल रहे हैं। ये चीज़ आप प्रैक्टिस करके देखो। जितनी आसानी से प्रीवियस कैंडल का हाई ब्रेक हुआ था, अभी यहाँ पर उतना ही मुश्किल होगा इस कैंडल के हाई को दोबारा से ब्रेक करना। अगर ब्रेक हुआ यानी कि ये बन जाता है आपका एक रेजिस्टेंस पॉइंट। और अक्सर ऐसा होता है कि इस वाली फॉर्मेशन के बाद हमारी ये वाली जो कैंडल है इसका हाई बनता है एक रेजिस्टेंस एंड लो बन जाता है एक सपोर्ट पॉइंट। जब भी पिन बार बनती है ज़रूरी नहीं है कि प्राइस आपका हर बार नीचे ही चला जाएगा, वो ऊपर भी भागता है। ये कौन सी कंडीशंस होती है कि प्राइस आपका ऊपर भागे, कि प्राइस अपनी प्रीवियस कैंडल के रेजिस्टेंस को अपसाइड की तरफ ब्रेक करता है ना, तभी अपसाइड की तरफ जाता है। तो समझ में आया पिन बार की psychology ये होती है, वो अपनी प्रीवियस कैंडल से हमेशा अटैच होकर के चलती है। प्रीवियस कैंडल के हाई को एक रेजिस्टेंस एंड लो को एक सपोर्ट माना जाता है। अब जब आप काम करोगे तो इस पिन बार को और भी बेहतर यूज़ कर पाओगे। इसके अंदर वॉल्यूम्स भी इंक्लूड होती हैं, वॉल्यूम्स को फिर हम लोग कभी किसी और दिन समझने की कोशिश करेंगे। अब हमारी सेकंड फॉर्मेशन है, इसमें होता है क्या कि फर्स्ट कैंडल आपकी एकदम नॉर्मल कैंडल, जो सेकंड कैंडल होती है वो बनती है रिजेक्शन के साथ। ये आपको कुछ कुछ इस तरह की कैंडल दिख रही होगी जो हमने पहले बताई थी। लेकिन इसमें होता क्या है कि जो रिजेक्शन है, ज़रूरी नहीं है कि इसका ओपन या क्लोज हमारी प्रीवियस कैंडल की रेंज के अंदर है। हो सकता है इसका ओपन और क्लोज प्रीवियस कैंडल की रेंज के बाहर तक भी हो सकता है इस तरह से, लेकिन रिजेक्शन ज़रूरी होता है। Form with rejection, second candle form with rejection, जितना बड़ा रिजेक्शन होगा उतना ही अच्छा और उतना ही बेहतर हमारे लिए कंडीशंस तैयार होती हैं। तो यहाँ पर एक रिजेक्शन। अब third candles high should be greater than central candle. यहाँ पर देखिए शुड की स्पेलिंग गलत है, इसको थोड़ा सा अंडरस्टैंड कर लीजिएगा। ये जो बीच वाली कैंडल होती है इसको कहा जाता है सेंट्रल कैंडल। अब जब सेंट्रल वाली कैंडल का हाई ब्रेक होता है, चाहे प्राइस उसके ऊपर क्लोज करे या फिर उसके ऊपर एक पिन बार फॉर्म हो, कुल मिलाकर के सेंट्रल वाली कैंडल का हाई ब्रेक होना चाहिए, तब जाकर के ये फॉर्मेशन एक स्ट्रॉन्ग फॉर्मेशन बनती है। अब इसमें third candle high should be greater than central candles high. क्यों ऐसा क्यों हुआ? क्या ये ज़रूरी है कि जो सेंट्रल वाली कैंडल है, अगर थर्ड कैंडल हमारी प्रीवियस या सेंट्रल कैंडल के अंदर रहे तो क्या काम नहीं होगा? तब नहीं, ये स्ट्रॉन्ग नहीं होती, ये वीक फॉर्मेशन होती है। इस पूरी कैंडल के तीन फॉर्म्स होते हैं, एक स्ट्रॉन्ग, वीक और एक होती है नॉर्मल कैंडल। इस फॉर्मेशन को कहते हैं racks line format. Racks line में क्या होता है कि सबसे पहली कैंडल एक नॉर्मल कैंडल, इसकी psychology देखो क्या होती है रैक्स लाइन। सबसे पहली कैंडल तो नॉर्मल कैंडल बनती है, इसके बाद में एक पिन बार सेकंड कैंडल बनती है जो कि रिजेक्शन के साथ बनती है। अब इस रिजेक्शन के साथ वाली कैंडल के बाद में हम लोग तीसरी कैंडल का और वेट करते हैं। तीसरी कैंडल के वेट करने के पीछे का रीज़न ये जिससे कि हमें ये पता चले कि जो थर्ड कैंडल बन रही है क्या ये सेंटर वाली कैंडल के हाई को ब्रेक कर पा रही है या नहीं ब्रेक कर रही है। अगर ब्रेक कर ले रही है या तो क्लोजिंग कर दे जैसे अभी की, या इससे पहले जो हमने ड्राइंग बनाई थी इसमें क्लोजिंग नहीं हुई थी, सिर्फ विक निकली थी, जिससे कि हमें ये समझ में आए कि क्या ये फॉर्मेट हमारा वीक है या स्ट्रॉन्ग है। ये कौन तय करता है? ये सेंटर वाली, सबसे लास्ट वाली कैंडल, थर्ड वाली कैंडल हमारी तय करती है। ये फॉर्मेशन अलग है, इसको सिंगल कैंडल फॉर्मेट बोलते हैं और ये है racks line formation. Racks line formation में टोटल तीन कैंडल्स हम लोग लेकर के चलते हैं। अब यहाँ पर देखो होता क्या है कि जो सेंटर वाली कैंडल है इसका हाई हमारा एक काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। हाई सबसे पहला, क्योंकि तीन पॉइंट्स इसके अंदर निकलते हैं, इस पूरे फॉर्मेशन के तीन की पॉइंट्स होते हैं। अब वापस से देखो इस पूरे फॉर्मेशन की psychology को समझो। एक अच्छी खासी नॉर्मल कैंडल बनी ब्लैक कलर की, ठीक है। इसके बाद में प्राइस आराम से देखो नीचे की तरफ जा रहा था, अचानक से यहाँ पर एक बाइंग प्रेशर क्रिएट हुआ इस एक जगह पर यहाँ से एक बाइंग प्रेशर क्रिएट हुआ और प्राइस वापस से हमारी प्रीवियस कैंडल की रेंज के अंदर आकर के ट्रेड करने लगा। अब अगर प्राइस हमारा वीक है, अगर वीक है तो तीसरी वाली कैंडल को हम ये चांस देते हैं कि प्राइस हमारा फिर नीचे की तरफ निकल जाए, यानी कि इस कैंडल ने जो सपोर्ट क्रिएट किया है इस सपोर्ट को ये ब्रेक कर दे और फिर ये नीचे की तरफ चला जाए। लेकिन अगर थर्ड वाली कैंडल हमारी फॉर्म हुई और सेंट्रल वाली कैंडल का हाई अगर इसने ब्रेक कर दिया, चाहे तो विक से या फिर क्लोजिंग से, अब यहाँ पर मामला थोड़ा थोड़ा बिगड़ने लगता है। हम ये नहीं कह रहे कि यहाँ से मार्केट ऊपर चली जाती है, नीचे चली जाती है। हमको इन तीन कैंडल्स के थ्रू मार्केट की साइकोलॉजी समझ में आने लगती है कि एक्चुअली यहाँ पर क्या चल रहा है। फिर से समझो, आप बार बार उस चीज़ को समझोगे ना तो वो और ज़्यादा क्लियर होती चली जाती है। ये एक कैंडल है, नॉर्मल डाउन साइड की तरफ एक मूव हो रहा था, अचानक से एक ब्लैक कैंडल फॉर्म हो गई यहाँ पर और प्राइस धीरे धीरे करके नीचे की तरफ जाने लगा। अब अगर ये वीक है तो उसको नीचे की तरफ जाना चाहिए था। अब नेक्स्ट कैंडल ने क्या किया, वापस से प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ चला गया। एक ग्रीन कैंडल फॉर्म हुई और प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ चला गया और सेंट्रल वाली कैंडल का हाई ब्रेक हो गया। इसका क्या मतलब होता है? इसका ये मतलब नहीं है कि ये वीक है या स्ट्रांग है, इसका एक ही सिर्फ मतलब निकल के आ रहा है कि यहाँ पर अब इस कैंडल का हाई, पूरे फॉर्मेट का लो और सेंट्रल वाली कैंडल का हाई, ये आपके पॉइंट ऑफ एक्शंस बने। अब आप कहीं पर भी एग्जीक्यूशन नहीं करके अगर सिर्फ इन तीन पॉइंट्स को फोकस में रखोगे तो आपको रिजल्ट्स बहुत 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 बेहतर मिलेंगे। ये तो एक बात हो गई कि यहाँ पर तीन पॉइंट्स हमारे ज़रूरी होते। क्या इस फॉर्मेशन से हम लोग अपने ट्रेंड आइडेंटिफिकेशंस कर सकते हैं कि जब भी इस तरह के फॉर्मेशंस बने तो उसे ट्रेंड आइडेंटिफाई हो। अब फिर से देखिए उसी चीज़ को पढ़िए कि प्राइस नॉर्मली डाउन साइड की तरफ आ रहा था, अचानक से ये अप साइड की तरफ चला गया। ठीक है, अब यहाँ पर होगा क्या, इसका वीक होना थोड़ा सा मुश्किल होता है कि प्राइस वीक, वीकनेस की निशानी कम शो करता है। हालांकि अगर इसने अपने सपोर्ट ब्रेक किया तो फिर ये नीचे गिर जाता है, लेकिन गिरने के चांसेस इसके रहते हैं कम। अगर गिरने के चांसेस कम है तो फिर इसका सिंपल सा मतलब है कि इसकी अप साइड की तरफ के जाने के चांसेस सबसे ज़्यादा रहते हैं। तो प्राइस यहाँ पर जैसे अपनी फॉर्मेशंस की सबसे हाई कैंडल को ब्रेक करता है ऊपर की तरफ, ये आपको अप साइड की तरफ जाते हुए दिखाई पड़ेगा अक्सर। और इसी फॉर्मेशंस को जब आप उल्टा कर देते हो कि ये दो कैंडल्स बनती हैं आपकी ग्रीन और ये वाली कैंडल बनती है रेड, तो वहाँ से फिर प्राइस आपको डाउन साइड की तरफ जाता हुआ दिखा। ये होती है इन कैंडल्स की साइकोलॉजी। अब ये तो बड़ा आसान है ना, हम बार बार देखिए पिन बार का यूज़ कर रहे हैं क्योंकि जिसे भी साइकोलॉजी पढ़ानी होती है कैंडल्स की ना, वो इस तरह से पिन बार बना करके प्राइस को ऊपर की तरफ मोड़ देगा, कहेगा देखो यही साइकोलॉजी होती है। तो बहुत छोटी छोटी बातें हो गई, अभी तो हमने ज़्यादा कुछ बताया नहीं, सिर्फ ये दो कैंडल्स बताई हैं। अब एक फॉर्मेशन अभी आप और पढ़ोगे, जैसे प्राइस आपका डाउन साइड की तरफ लगातार गिर रहा है, अचानक से आपने देखा होगा कि बड़ी कैंडल फॉर्म होती है, रेड कैंडल, और जैसे ही बड़ी कैंडल फॉर्म हुई उसके जस्ट तुरंत बाद एक और बड़ी सी कैंडल फॉर्म हो गई ग्रीन कलर की कैंडल। ये जो दो कैंडल्स फॉर्म होती हैं इसके पीछे की psychology क्या होती है, क्योंकि ये आपको थोड़ा सा कम दिखाई पड़ेंगी ना, लेकिन ये इफेक्टिव बहुत होती है कि प्राइस गिरते गिरते अचानक से अप साइड की तरफ भाग। ये कब होता है, इसके पीछे का रीज़न क्या होता है? देखिए कि प्राइस आपका लगातार लो तोड़ा, इसने लो तोड़ा, अगेन फिर से एक बड़ी सी कैंडल बन गई। अब यहाँ पर होता क्या है, इसे एग्रेसिव सेलिंग थीम बोलते हैं। इस थीम में होता क्या है कि प्राइस मार्केट आपको सबसे पहले शो करती है कि वो नीचे जा रही है, बहुत स्मूथली नीचे जाएगी। कई बार होता है कि ग्रीन कैंडल आपको दिखाई ही नहीं पड़ेगी, अचानक से नीचे की तरफ जाती है। और आपने देखा होगा कि ज़्यादातर जो रिटेलर होता है या जो नौसिखिया होगा ना, वो जिस कलर की कैंडल मार्केट फॉर्म कर रही होती है वो उसी दिशा में ट्रेड करता है। और इनकी संख्या बहुत है, बहुत का मतलब बहुत ज़्यादा है। शायद आप भी ये गलती कभी-कभी करते हो कि ग्रीन कैंडल बन रही तो अक्सर आपका मन बाई के लिए ही करेगा। कभी आपने ग्रीन कैंडल पर सेलिंग की है या कभी रेड कैंडल पर आपने बाइंग की है? इस अब लगातार प्राइस आपका डाउन साइड की तरफ गिर रहा है लगातार, और यहाँ पर जैसे जैसे रेड कैंडल फॉर्म होती है ना वैसे वैसे बाइंग। अब यहाँ पर जैसे जैसे प्राइस आपका नीचे की तरफ गिरता है, अब यहाँ पर जैसे जैसे प्राइस आपका डाउन साइड की तरफ गिरेगा, लोग और स्पीड से सेलिंग करते हैं क्योंकि पैसा बन रहा होता है ना उनका। और स्टॉप लॉसेस कहाँ पर होते हैं, इस एक जगह, यहाँ प्रीवियस कैंडल कर लो या अपनी प्रीवियस कैंडल के हाई पर वो अपने स्टॉप लॉस लगा करके बहुत मजे से बैठे होते हैं। अचानक से पता है क्या होता है, एक ग्रीन कैंडल बनती है, ये इतनी हैवी ग्रीन कैंडल, और अक्सर इस ग्रीन कैंडल के फॉर्म हो जाने के बाद प्राइस आपका अप साइड की तरफ भागता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ये लिक्विडिटी ग्रैब होती है इस एक जगह से कि कहीं पर भी जिस भी चार्ट, जिस भी स्टॉक डेरिवेटिव्स हो, फॉरेक्स हो, क्रिप्टो हो, एमसीएक्स हो, यूएस मार्केट हो, कोई मार्केट हो, जहां पर सबसे ज़्यादा स्टॉप लॉसेस होते हैं, मार्केट के गुम होने के या मार्केट के घूमने के चांसेस वहीं पर सबसे ज़्यादा होते हैं, वो वहीं पर टर्न कर जाती है जहां पर स्टॉप लॉसेस सबसे ज़्यादा होते हैं। अगर इस तरह की एग्रेसिव सेलिंग हो रही है, लगातार सेलिंग हो रही, लगातार सेलिंग हो रही, इसका मतलब कि यहाँ कहीं स्टॉप लॉसेस रखे होंगे ना, वहाँ पर मार्केट जाती ही जाती इस तरह से, और बड़ी बड़ी कैंडल फॉर्म करके जाएगी। आपका पूरा जितना स्टॉप लॉस रखा होगा ना वहाँ पर सारा का सारा स्टॉप लॉस लेगी। इससे हमें क्या समझ में आता है, साइकोलॉजिकल लेवल पर हमें क्या समझ में आता है? क्या सिर्फ हम लोग कैंडल्स को ही पढ़ रहे हैं या कुछ और भी हम इससे समझ सकते हैं? सबसे पहली चीज़ एग्रेसिव सेलिंग थीम से आप ये समझो कि चलती हुई गाड़ी के पीछे भागना नहीं है कि हाथ में आपके स्लीपर्स हैं और आप भाग रहे हो अपनी बस के पीछे, ऐसा मत करना। अगर कोई गाड़ी स्टेशन से छूट गई तो छूट गई है, आप नेक्स्ट गाड़ी का वेट कर लेना, लेकिन जो गाड़ी निकल गई उसके पीछे मत भागना। जब प्राइस आपका गिर रहा होगा आप सेल नहीं करोगे, अगर ये गिर रहा है तो सेल नहीं करोगे। हमेशा उसके अंदर एक ठहराव का वेट किया जाता है, हमेशा कि प्राइस किसी एक लेवल, किसी एक पॉइंट पर रुका हुआ है, आप वहाँ पर प्राइस के ठहरने का वेट करते हो। अगर ये ठहराव होता है कि प्राइस सपोर्ट फॉर्म कर रहा है, रेजिस्टेंस ब्रेक कर रहा है, आपको प्रॉपर एंट्री के और स्टॉप लॉसेस के कंफर्मेशंस मिल रहे हैं, तभी आप ट्रेड करोगे।
इस तरह से गिरती हुई मार्केट या अप साइड की तरफ जाते हुई मार्केट में आप बाइंग नहीं करोगे, याद रखना हमेशा। ये साइकोलॉजिकल गेम होता है, यहाँ पर ज़्यादातर ट्रेडर फेल होते हैं, ज़्यादातर ट्रेडर्स ट्रैप होते हैं। तो यहाँ पर जो कैंडल्स फॉर्म होती है ना, उनके पीछे की psychology यही होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा ट्रेडर्स को यहाँ पर ट्रैप किया जाए, जितने भी नौसिखिए ट्रैप किया जाए। यहाँ पर हमें मिल जाएंगे लिक्विडिटी, उनके स्टॉप लॉसेस खाने को मिलेंगे और हम सीधे अप साइड की तरफ भाग जाएंगे। यही होता है। तो ये जो दो कैंडल्स होती है ना, ये इस रिवर्सल की निशानी होती है कि जब भी ए एस थीम, जब एग्रेसिव सेलिंग थीम की परफॉर्मेंस खत्म हो जाती है तो इस तरह की रिवर्सल कैंडल्स फॉर्म करती है मार्केट। ये सबसे पहली निशानी होती है कि गिरते गिरते बड़ी सी एक रेड कैंडल बनी, बहुत ज़्यादा सेलिंग्स हुई, फिर देखो ग्रीन कैंडल बन गई, स्टॉप लॉसेस जाने शुरू हो गए। अब क्या होता है ना, मार्केट के अप साइड की तरफ जाने के चांसेस सबसे ज़्यादा होते हैं, सबसे ज़्यादा वो यहीं से घूम जाती है। सो आई होप कि ये तीनों पॉइंट्स आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आए होंगे। वापस से देखिए, हम इसको रिवाइज कर देते हैं कि पिन बार हमेशा कहीं पर भी यूज़ करोगे तो ये ट्रैप होता है। अगर आप इस तरह से इसका यूज़ करोगे तो साइकोलॉजिकल लेवल पर आपकी बहुत ज़्यादा धुनाई हो जाएगी। पिन बार देखिए आपने सेल कर दिया और मार्केट वहीं से ऊपर की तरफ भाग गई। आप कहोगे अरे बनी तो पिन बार थी, हमने तो सेल किया था, सब कुछ तो सही है, फिर क्या हो रहा है? नहीं, आप प्रीवियस कैंडल को अपने पॉइंट ऑफ एक्शन पर तब आप काम करोगे ना, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। इस तरह के फॉर्मेशन जब बनते हैं तो प्राइस के रिवर्स होने के चांसेस सबसे ज़्यादा होते हैं। इसकी psychology भी हमने आपको बताई। एंड दूसरा ये, तो मोटा मोटा आप देखोगे कि हमने तीन कैंडल्स बताई हैं। इन तीनों ही कैंडल्स को हमने कोशिश की कि पूरी तरह से हम बताएं। बाकी और भी कई सारी कैंडल्स हैं, वो धीरे धीरे करके आगे की जो वीडियोज़ होंगे उसमें आपको मिल जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि बाकी के आने वाले जो वीडियोज़ हैं वो आपसे मिस ना हो। टेलीग्राम ग्रुप का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में, टेलीग्राम ग्रुप भी आप ज्वाइन कर सकते हो, बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर भी शेयर करते रहते हैं। अभी चलते हैं चार्ट के ऊपर, लोअर टाइम फ्रेम की इन तीन फॉर्मेशंस को भी देखेंगे एंड उसके बाद में शिफ्ट करेंगे हम लोग डे टाइम फ्रेम पर। ये देखिए, ये अपना एक पॉइंट ऑफ एक्शन है कि यहाँ पर प्राइस आपका स्टैंड ले रहा है, ये रुक रहा है। यहाँ पर देखिए, इस जगह पर देखिए, अब वो पिन बार जिसके बारे में अभी हमने आपको बताया, आप उसका यूज़ बिल्कुल इसी जगह पर करोगे, बिल्कुल एग्जैक्ट यहाँ पर। यहाँ देखिए दो जगह आपकी पिन बार फॉर्म हो रही हैं, एक तो ये पॉइंट ऑफ एक्शंस पर, दूसरा कि जो बड़ी सी रेड कैंडल आप देख रहे हो, यहाँ पर आपकी एक ग्रीन कैंडल फॉर्म हो रही है। तो ये पिन बार ही, यहाँ पर भी देखिए पिन बार है। अब हम लोग इन पिन बार्स का यूज़ करते हैं कैसे, उसके प्रीवियस कैंडल के जजमेंट्स के प्राइस डाउन साइड की तरफ जा रहा था, फिर से देखो क्या हुआ, प्राइस आपका डाउन साइड की तरफ जा रहा था, लगातार जा रहा था। फिर से देखिए क्या हुआ कि एक यहाँ पर एक पिन बार बनी हाई वॉल्यूम के साथ में। अब जब से ये पिन बार बनी, प्राइस हमारा अप साइड की तरफ, वापस से देखिए नीचे की तरफ आया, अगेन देखो पिन बार बन गई, फिर से प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जा रहा है, फिर देखो पिन बार बन गई। देख पा रहे हैं। अब अगर सिर्फ आप इन पिन बार्स को देखोगे, सिर्फ इस पिन बार से ही जज करोगे तो आपको हो सकता है थोड़ी सी मुश्किल हो, लेकिन जब आप प्रीवियस कैंडल को ऐड कर दोगे इसके अंदर तो आपकी एनालिसिस आसान हो जाती है। इससे कैंडल्स को पढ़ना आसान होता है, उनके कैंडल्स की psychology को पढ़ना आसान हो जाता है। जैसे ही प्राइस ने अपने इन लेवल से रिजेक्शंस अप साइड की तरफ दिखाया, वापस से देखो प्राइस आज तक नीचे नहीं गिरा है। अब ये चार्ट अगर हम और आगे की तरफ इंक्रीज कर दें, यहाँ देखिए प्राइस आपका ऊपर ही भागा है। एक सही जगह पर अपने पॉइंट ऑफ एक्शंस फाइंड करो, बिल्कुल उसी जगह पर अपने पॉइंट ऑफ एक्शंस पर ही आपको पिन बार्स देखनी है प्रीवियस कैंडल से मर्ज करते हुए वॉल्यूम्स के साथ। एंड यहाँ से आपको अपने कंफर्मेशंस लेने हैं बाई के। प्राइस आपका एक डायरेक्शन में मूव दिखाएगा। अब देखो जैसे बी एच ई एल है, बी एच ई एल में क्या हो रहा था, हमने आपको बताया था कि प्राइस आपका एग्रेसिवली अप साइड की तरफ जाएगा या फिर डाउन साइड की तरफ जाएगा, स्पीड से गिरेगा और फिर अचानक से मूव आता है, जितने स्टॉप लॉसेस होते हैं वो सारे के सारे चले जाते हैं। देखो सेम कंडीशन यहाँ पर बी एच ई एल का चार्ट है 5 मिनट का, यहाँ 1 2 3 4 5 6 लगातार ग्रीन कैंडल्स बन रही हैं। इस पूरी रैली में आपको सिर्फ 2 कैंडल दिखाई पड़ रही होंगी, ये और ये रेड, बाकी सारी देखो ग्रीन कैंडल हैं। और जैसे ही प्राइस हमारा अप साइड की तरफ पहुंचा, यहाँ पर देखो ये ग्रीन कैंडल और फिर से देखो ये बन गई, वापस से प्राइस देखो सीधे नीचे की तरफ, सारे स्टॉप लॉसेस गए, सारे स्टॉप लॉसेस देखो गए और अब मार्केट शांत है। गेम सारे स्टॉप लॉस हंटिंग का और ट्रैपिंग का होता है। आपको इन कैंडल्स की साइकोलॉजी को पढ़ना होता है, समझना होता है। याद है ना इस कैंडल के पीछे का क्या हमने रीज़न बताया था कि जितने भी स्टॉप लॉसेस होते हैं वो सारे के सारे स्टॉप लॉसेस यहाँ पर हंट होते हैं। अब जो भी यहाँ पर बाई कर रहा होगा उसके स्टॉप लॉसेस कहाँ होंगे, यहाँ पर होंगे, इस एक जगह पर होंगे। ये जो कैंडल आप देखो इसके हाई पर होंगे, सारे स्टॉप लॉसेस गए ना यहाँ पर। मार्केट फिर से देखो साइड में पड़ा हुआ है। अब नए स्टॉप लॉसेस फाइंड करती है, नए स्टॉप लॉसेस बनेंगे, फिर से प्राइस उस तरह से मूव करेगा। यहाँ पर देखो एक थीम यहाँ पर बन रही ना एग्रेसिव बाइंग की, ग्रीन कैंडल लगातार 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 ग्रीन कैंडल। स्टॉप लॉसेस सबके कहाँ पर होंगे, प्रीवियस कैंडल्स पर, प्रीवियस कैंडल के लो पर होंगे या स्विंग पर अपनी स्टॉप लॉसेस रख देंगे, क्योंकि और तो कोई जगह नहीं है स्टॉप लॉस रखने की। आपने मान लो यहाँ पर बाई किया तो यहाँ स्टॉप लॉस रख दिया, फिर आपने बाइंग किया यहाँ स्टॉप लॉस रख दिया, बाइंग किया यहाँ पर स्टॉप लॉस रख दिया, सारे स्टॉप लॉसेस गए ना। जब स्टॉप लॉसेस सारे चले जाएंगे तो फिर मार्केट फिर से साइड में और फिर से नई टेक्निक स्टार्ट हो जाती है। तो ये जो हमने कैंडल्स बताई ना, ये साइकोलॉजिकल लेवल पर आपको चार्ट को रीड करने में बहुत हेल्प करने वाली हैं। इनका बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करना। ये सारी चीज़ें आप छान मारो, जितने भी यूट्यूब वीडियोस को या आप देखते हो या जिसको भी सुनते हो आप देख लो, कोई इस तरह की कैंडल्स, इन इस तरह के डिस्कशंस कोई नहीं करेगा। आप पैसे दे करके भी ये सारी चीज़ें नहीं सीख सकते, किसी बुक में आपको ये सारी चीज़ें नहीं मिलेगी। जितना भी मेरा एक्सपीरियंस रहा है ना आज तक का मार्केट का, वो सारा का सारा हम शेयर करते हैं without any type of filter. तो कोशिश करो कि जब भी हम कोई चीज़ बताएं, जब हम कोई चीज़ पढ़ाएं तो उसको अच्छे से पढ़ो। ऐसा नहीं कि डायरेक्ट जा करके आप ट्रेड एग्जीक्यूट करना शुरू कर दो, उसको प्रैक्टिस कर लो पहले, खुद सेटिस्फाई हो जाओगे कि हाँ जो चीज़ें कही जा रही हैं, जो चीज़ें बताई जा रही हैं एक्चुअली में वर्क कर रही हैं, तो आगे काम करो। लगे कि नहीं ये तो सब फालतू की बकवास है, कुछ काम अब नहीं करता, छोड़ दो उसको। लेकिन बैक टेस्ट मत करो, बैक टेस्ट मत करो, लाइव मार्केट में प्रैक्टिस करो उसकी। देखो जब कैंडल्स फॉर्म हो रही हैं तो किस तरह के एक्शंस रिएक्शंस हो रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये फॉर्मेशन है Rex line formation. Rex line formation में क्या होता है कि एक green candle again up side की तरफ एक सेलिंग प्रेशर हमें दिखता है, प्राइस वापस से डाउन साइड की तरफ आती है और फिर से एक रेड कैंडल जो कि हमारी सेंटर वाली कैंडल का लो ब्रेक करती है नीचे के। तीन बेसिक पॉइंट्स होते हैं इसके अंदर मार्किंग के। एक सबसे पहला, कोई भी एक्शंस लेने हैं आप इन्हीं जगह से अपने ट्रेड्स एग्जीक्यूट करते हो। ये क्या होता है, एक रिवर्स के प्राइस अप साइड की तरफ मूव करते हुए आएगा। याद रखना एक सही पॉइंट ऑफ एक्शन पर आपको ये सारे काम करने होंगे। जैसे ये हेवल्स है, हेवल्स में देखो कि प्रीवियसली प्राइस का देखो रेजिस्टेंस भी यहीं पर है, यहाँ पर देखिए ये रेजिस्टेंस पॉइंट है ना, प्राइस लास्ट टाइम भी यहीं से गिरा था नीचे की तरफ, यहीं से डाउन साइड की तरफ आया, वापस से देखो प्राइस आपका अप साइड की तरफ चला गया। अब यहाँ पर भी अगर रैक्स वैक्स बनेंगे तो हम उसका यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि वो मेरे पॉइंट ऑफ एक्शन पर नहीं है। अब ये पॉइंट ऑफ एक्शन है, यहाँ देखिए प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जा रहा है, अचानक से देखो एक ग्रीन कैंडल बनी, उसके बाद में रिजेक्शन हो गया, रिजेक्शन के बाद में प्राइस हमारी सेंटर वाली कैंडल के लो को कर देता है ब्रेक। अब यहाँ पर हम आपको वॉल्यूम का मैजिक दिखाते हैं, वॉल्यूम कैसे यहाँ पर कंफर्मेशन। प्राइस हमारा अप साइड की तरफ तो जा रहा है, प्राइस हमारा अप साइड की तरफ तो जा रहा है, लेकिन वॉल्यूम्स कम हो रहे हैं। अचानक से देखो क्या हुआ, यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए, यहाँ पर ब्रेकआउट हो गए और एक इस जगह पर ब्रेकआउट हो गए। अब ये जो ब्रेकआउट हुए ना, ये कहाँ पर हुए, मतलब कौन से लेवल पर हुए हैं? हमने आपको जो तीन की पॉइंट्स बताए थे, एक और ये दो, आप इनको मार्क कर लो। एक तो हाई वाला होगा। अब जैसे ही प्राइस अपने सपोर्ट को ब्रेक करेगा, आप देख लेना प्राइस के अंदर एक तरफा मूव आता है, एक तरफ और नीचे की तरफ, ये स्विंग विंग सब चले जाएंगे, टूटेंगे, वॉल्यूम के साथ में ब्रेकआउट हो रहा है। इस तरह से इन कैंडल्स को हम लोग पढ़ते हैं और यही इनकी psychology होती है। ज़्यादातर चार्ट्स में आप याद रखना, देखो याद रखना एक बात कि कोई भी चार्ट जब रनिंग कंडीशन में होता है तो उसका सिर्फ और सिर्फ एक मकसद है, आपका स्टॉप लॉस लेना। आपका स्टॉप लॉस लेना। स्टॉप लॉस कौन लेता है? जिनके पास बड़ी कैपिटल होती है, जो बड़े फंड्स लगा करके काम करते हैं। आपका काम है उन बड़े फंड्स हाउसेस के साथ साथ या उनके फुटप्रिंट्स पर चलना, ना कि जो चीज़ें वो दिखा रहे उनको देखो, फंसो और काम करो। प्राइस तो हम भी देख रहे हैं ना कि अप साइड की तरफ हमारा जा रहा है, बार बार हम देख रहे हैं कि प्राइस हमारा ऊपर की तरफ जा रहा है, तो ये तो सभी लोग देख रहे हैं, इसमें आप अलग क्या देख रहे हो? यहाँ देखिए ऊपर जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, मूव हो रहे हैं ना अप साइड की तरफ, तो सभी बाई कर रहे हैं, तो आप अलग क्या कर रहे हो? हमने देखा, क्योंकि अब से आपको मालूम है, मे भी हो सकता है पहले से भी पता हो कि आपका एक अपना पॉइंट ऑफ एक्शन है, हमें यहाँ के काम ही नहीं करना है, हम अपना एक पॉइंट ऑफ एक्शन निकाल लेंगे। हमें आज एक फॉर्मेशन बताई गई कि जिसमें तीन कैंडल्स का हम लोग यूज़ करते हैं। प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ तो जा रहा है लेकिन वॉल्यूम्स ही नहीं है उसके अंदर, वॉल्यूम्स गिर रहे हैं नीचे की तरफ। फर्स्ट कैंडल तो नॉर्मल है, सेकंड वाली कैंडल में है एक रिजेक्शन, यहाँ देखिए एक सेलिंग का रिजेक्शन है और सेंट्रल वाली कैंडल का लो ब्रेक हो गया। प्राइस तो पहले ही हमारे रेजिस्टेंस पर है। दूसरा यहाँ से ये हमको एग्रेसिवली एक बाइंग पोस्चर दिखा रहा है कि प्राइस यहाँ से बाइंग हो रहा है और जैसे ही प्राइस रेजिस्टेंस पर गया इसके अंदर रिजेक्शन है और सेंट्रल वाली कैंडल का लो ब्रेक हो गया। लो ब्रेक कैसे हो रहा है? वॉल्यूम के साथ ब्रेक हो रहा है। और आपको क्या चाहिए? आप इतनी सारी चीज़ें तो पढ़ रहे हो, और क्या चाहिए आपको? अगर आपने इस तरह से काम करना शुरू कर दिया ना, प्रॉफिट भले हो ना हो, लॉस होना बंद हो जाएगा आपका। कोशिश करो, रीडिंग करो, रीडिंग मस्ट। एक एक घंटे, दो दो घंटे, तीन तीन घंटे बैठ करके रीडिंग्स करो।
जितना हो सके चार्ट्स को पढ़ो, बैक टेस्ट नहीं, लाइव मार्केट में। आज तो सैटरडे है, अगर सैटरडे को हमें एग्जांपल देना तो फिर तो इस तरह से ही होगा काम। लेकिन आप देखना मंडे है, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे, इन सब के ऊपर हम ट्रेड करके आपको दिखाएंगे। कितने ही ट्रेड हमने कई बार, सैकड़ों ट्रेड हमने आपको एग्जीक्यूट करके दिखाए। तो यूं ही नहीं कि हवा हवाई सारी बातें हैं। पीएनएल वगैरह हम सब अपना शेयर करें, टाइम टू टाइम अपना पीएनएल शेयर करें। अभी एक या डेढ़ महीने पहले हमने अपना पीएनएल शेयर किया है, वो देखो आप। तो जो भी चीज़ें हम बता रहे हैं वो एक्चुअली एग्जीक्यूट कर रहे हैं, उससे ट्रेड्स एग्जीक्यूट हो रहे हैं, इससे कॉन्फिडेंस आता है। यूं ही नहीं कि सारी बातें हवा में कि ऐसे हो गया वैसे हो गया, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं कि ट्रेड वेड करने से मतलब नहीं है, सिर्फ बस हमको मालूम है कि ऐसे बताना है वैसे बताना है, इधर से चीज़ें घुमा देनी उधर से घुमा देनी। प्रैक्टिकल चीज़ें जो है ना, अब ये तीस चालीस मिनट का हो सकता है, हमें नहीं मालूम है कितनी देर का ये वीडियो अभी और आगे जाने वाला है। मेरे हिसाब से एक जो जेन्युइनिटी है वो भी वही है कि जो भी चीज़ें बताई जा रही है फिर वो एक फ्लो में बताई जाए, है ना। कम से कम जो पॉइंट्स हम बताना है फिर उसको बहुत अच्छी तरह से हम क्लियर करें, तो उसको पढ़ो समझो, इनमें सब में मेहनत लगती है। अब आते हैं हम लोग डे टाइम फ्रेम पर। अब डे टाइम फ्रेम पर आइए, मारुति को हम लोग देख रहे हैं। मारुति में आप एक चीज़ ये देखो, मारुति या कोई भी एक स्टॉक हो, जैसे कि एक कैंडल फॉर्म हुई, एक शब्द होता है इंटरनल स्ट्रक्चर, टेक्निकल टर्म है। इस इंटरनल स्ट्रक्चर के अंदर होता है क्या है कि जैसे कि हमारी एक मदर कैंडल फॉर्म हो रही है, अब इस मदर कैंडल का ब्रेकआउट नहीं हो पा रहा है, लेकिन अंदर एक और मदर कैंडल इसके फॉर्म हो गई। ये इंटरनल स्ट्रक्चर, और ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग फॉर्मेट्स होते हैं। प्राइस हमारा हमारी एक रेंज के अंदर ही ट्रैवल कर रहा है, वॉल्यूम्स के लगातार ब्रेकआउट हो रहे हैं, यहाँ पर भी, इस एक जगह पर भी, ये ये मतलब प्राइस के ब्रेकआउट तो नहीं हो रहे हैं बट वॉल्यूम्स के लगातार ब्रेकआउट हो रहे हैं। इससे हमें क्या समझ में आता है? इससे हमें ये मालूम पड़ता है कि प्राइस एक प्रेशर क्रिएट करता है अपनी मास्टर कैंडल के हाई या फिर मास्टर कैंडल के लो पर, सपोर्ट या रेजिस्टेंस बाई करो या फिर सेल करो आप। अब जैसे ही प्राइस आपका अप साइड की तरफ के मूव दिखाने शुरू करता है ना, आपको बहुत अच्छे, बहुत प्यारे और एक तरफा मूव मिलते हैं। ये तो बात होगी ड्राइंग्स की, आप इसको ऐसे समझो चार्ट्स। हमें एक मास्टर कैंडल अपनी निकालनी है, वो मास्टर कैंडल कौन सी है यहाँ पर, क्योंकि वॉल्यूम्स के भी लगातार ब्रेकआउट हो रहे हैं और प्राइस हमारा एक रेंज के अंदर रुका हुआ है। अब यहाँ पर देखो क्या हो रहा है, एक ये कैंडल बनी, छोटी सी देखो विक है, टेक्निकली अगर आप देखोगे तो ये मदर कैंडल नहीं है, लेकिन हम इसको मदर कैंडल मानेंगे क्योंकि अभी सारे सिम्टम इसके अंदर मदर कैंडल के हैं। अब देखिए यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट नहीं हुए, यहाँ पर तो ये तो चलिए मुहूर्त ट्रेडिंग थी, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट नहीं हुए। यहाँ पर देखो वॉल्यूम के ब्रेकआउट हो गए। तो एक तो ये कैंडल जिसके अंदर एक ही ब्लू वाली कैंडल फॉर्म हुई, इसके बाद में हम देख रहे हैं इस ब्लू वाली कैंडल की रेंज के अंदर ये एक और कैंडल फॉर्म हो गई। फिर ये जो ब्लैक वाली कैंडल है उसके अंदर देखो ये एक और ग्रीन कैंडल फॉर्म हुई, जिसने कि अभी तक इस रेड वाली कैंडल का हाई ब्रेक नहीं किया है, लेकिन वॉल्यूम्स के लगातार ब्रेकआउट हो रहे हैं। अब देखिए यहाँ पर एक ग्रीन वाली कैंडल बन रही है, ये ग्रीन कैंडल, अब देखो वापस से एक रेड कैंडल फॉर्म हो गई। प्राइस ब्रेकआउट नहीं कर रहा अपना, लेकिन वॉल्यूम्स के लगातार ब्रेकआउट हो रहे हैं और जो इंटरनल स्ट्रक्चर्स बन रहे हैं उसके भी ब्रेकआउट्स हो रहे हैं। फिर से देखो यहाँ पर वॉल्यूम के ब्रेकआउट हुए और वापस से देखो प्राइस हमारा नीचे की तरफ, प्राइस नीचे आ रहा है लेकिन स्ट्रेंथ नहीं है, स्ट्रेंथ खत्म है। अब हमें अगर इसे पढ़ना है तो हम कैसे पढ़ेंगे कि ये जो एक ब्लैक कैंडल है, इस ब्लैक कैंडल का नेचर या इस ब्लैक कैंडल की psychology अगर आपको पता करनी है तो आप कैसे पता करो कि देखो ये ब्लैक कैंडल बन रही है, ये लगातार अपने लो को फॉर्म करते हुए, लो को गिराते हुए इसने एक कैंडल फॉर्म की। यहाँ पर प्राइस हमारा रुक गया, इसके नीचे फिर ये जा नहीं रहा है, प्राइस इस ब्लैक वाली कैंडल की रेंज के अंदर ही ट्रेड कर रहा है, वॉल्यूम्स के लगातार ब्रेकआउट हो रहे हैं। अब हमें एक चीज़ ये देखनी है कि जहाँ पर ये हरकत हो रही है, क्या पास्ट में वहाँ पर कुछ ऐसा काम हुआ है। हम मार्किंग ही सारी रिमूव कर देते हैं और पास्ट में जाते हैं, एक मार्किंग ले लेते हैं यहाँ से। अब हम ये देखते हैं कि क्या पास्ट में यहाँ पर कुछ ऐसी हरकतें हुई। लो देख लो, एक तो लेवल इसने यहाँ पर फॉर्म किया था, सपोर्ट बने थे, ये सपोर्ट ब्रेक हो गए थे, फिर वापस से प्राइस हमारे नीचे। अब यहाँ पर ये नया सपोर्ट क्रिएट कर रहा है। नया सपोर्ट भी कैसे कि पास्ट में इसी जगह पर ये रेजिस्टेंस फॉर्म हुए थे, ये रेजिस्टेंस थे। अब इसी रेजिस्टेंस पर प्राइस हमारा वापस से देखो सपोर्ट ले रहा है। एक्सपेक्टेशंस क्या है, प्राइस इस एक जगह पर अगर ये वाकई में स्ट्रांग है तो इसे क्या करना होगा, प्राइस हमारे यहाँ सबसाइड की तरफ चला जाए, लेकिन इसने यहाँ पर एक ब्लैक वाली कैंडल फॉर्म की और ब्लैक वाली कैंडल की रेंज के अंदर ही ये ट्रेवल कर रहा है, ना ही ये डाउन साइड की तरफ आ रहा है और ना ही ये ऊपर जा रहा है, ये भी रुका हुआ है। क्या हम इसे एक इनडिसीजन मान सकते हैं, मार्केट का एक इनडिसीजन मान सकते हैं? फाइनलाइजेशन कैसे होगा, क्या होगा, कैसे पता चलेगा? अगर इस ब्लैक वाली कैंडल का लो टूटता है, ब्लैक वाली कैंडल के नीचे अगर मार्केट आई तो आप देख लेना इसके अंदर 2-3% का मूव यूं ही आ जाएगा। हो सकता है एक या एक ही दिन में ये 2 या 3% गिर जाए नीचे की तरफ, क्योंकि बहुत सारा प्रेशर है। ये प्रेशर कैसे पता चलता है कि प्राइस का ब्रेकआउट नहीं हो रहा है, प्राइस का ब्रेकआउट नहीं हो रहा है, वॉल्यूम्स के लगातार ब्रेकआउट हो रहे हैं। ये psychology का पार्ट है, आप इसको समझने की कोशिश करो। प्राइस एक रेंज के अंदर प्रेशर क्रिएट कर रहा है इस तरह से। अब जैसे ही ये रेंज ब्रेक होगी प्रेशर के थ्रू, प्रेशर क्योंकि इतना रहेगा कि प्राइस जिधर भी फटा ना बुरी तरह से फट जाएगा, या तो ऊपर या नीचे की तरफ। तो बीच में ट्रेड मत करो। बीच में आप सोचो कि चलो यहाँ पर कोई कैंडल फॉर्म हो रही है, यहाँ पर कैंडल फॉर्म हो रही है, इस एक जगह पर चलो एक मदर कैंडल बन रही है, यहाँ पर एक मदर कैंडल फॉर्म हो रही है, तो हम उसको ट्रेड कर दें। नहीं, आप देखो, क्योंकि ये तो आपको ट्रैप करने के लिए है। लेकिन एक जो एक बड़ा प्रोस्पेक्टिव हम लोगों को दिख रहा है वो ये वाला। अगर आप समझदार हो तो इसको आप ही टैकल करोगे। अभी तक हमने मारुति को ट्रेड किया नहीं, उसको बहुत दिन से देख रहे हैं हम, इस वजह से ही आपके साथ ये चार्ट भी शेयर कर रहे हैं, क्योंकि हमको मालूम है इसका पॉइंट ऑफ एक्शन ये है, ये वाला। और जिस दिन इसने ब्रेकआउट किया और मेरे हाथ लग गया ये, तो ट्रेड तो हम इसको कर ही देंगे। जो चीज़ें दिख रही हैं सिर्फ उन्हें ही मत देखो, एक चार्ट को जूम आउट करो, लेवल्स अपने ड्रॉ करो। किसी भी कैंडल की रीडिंग्स अगर आपको करनी है, उसकी psychology को पकड़ना है, समझना है ना, तो अपने पॉइंट ऑफ एक्शंस पर करो।
कहीं पर भी नहीं। अब जैसे यहाँ देखो, आ, ये एक एरिया है, हमने चलिए इसको मार्क कर डिलीट कर दिया। अब हमारा एक पॉइंट ऑफ एक्शन तो ये है, अगर हमें जो भी एक्शन लेने हैं तो हम कोशिश तो यही करेंगे कि हम इस एक जगह से अपने एक्शंस लें, यहाँ से। अब ये कोई जगह ही नहीं है काम करने की। अब वापस से प्राइस हमारे यहाँ इस वाले पॉइंट पर है। अब अगर हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो फिर हम यहाँ से ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे, ख़त्म बात। कहीं से भी किसी भी जगह से कहीं पर भी मदर कैंडल फॉर्म हो जाए, कहीं पर भी रेक्स लाइन फॉर्म हो जाए, हर जगह से रीडिंग शुरू मत कर दो। एक सही लेवल उठाओ, प्राइस को पढ़ो, उसको समझो। आज का ये वीडियो हम यहीं पर ख़त्म करते हैं एंड आने वाले जो सेशंस होंगे वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे और कई सारी चीज़ें हम price action से रिलेटेड आपके सामने शेयर करेंगे, उसे डिस्क्लोज करेंगे। सो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा, उससे बहुत कॉन्फिडेंस हमें मिलता है। So thanks and I hope we will meet again.